Welcome back guys, Expert Gamerz only में आज कंपैरिजन करेंगे Cricket 19, 24 और DBC 14 का। यहाँ पे ये बहुत लंबा कंपैरिजन तो नहीं है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप ये जज कर सकेंगे कौन सी गेम आपके लिए परफेक्ट रहने वाली है, किसके फिजिक्स अच्छे हैं और किसके मैकेनिक्स अच्छे हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत सारी चीज़ें समझ पाओगे कि Cricket 19 या 24 में से कौन सी बेस्ट है और DBC 14 इनके बीच में है, इनसे बेहतर है या इनसे कम है।
Reacted well there. Good catch.
Cricket 19 दरअसल एक बहुत चार्मिंग गेम है, परफेक्ट मैकेनिक्स हैं इसके, इसका जो फिजिक्स है बॉल का देख सकते हैं ये बहुत अच्छा है, ग्राउंड की जो डेप्थ है वो बहुत अच्छी है, प्लेयर्स की हाइट और उनकी जिसामत की बात की जाए वो ज़्यादा दुबले या मोटे नहीं हैं, कार्टूनिश नहीं हैं और माजी की निस्बत पिछली चंद दहाइयों में जो गेम्स आई हैं उन सब में ये बेहतर थी। बात करते हैं DBC 14 की। DBC 14 एक यूनिक गेम है। ये जिस तरह हम देख सकते हैं कि विकेट का यहाँ पे नज़ारा कि एक्चुअलाइजेशन पे इस पे फोकस किया गया है, ताहम ग्राफिक्स ज़रा लो है।
Thanks, David. Good to see the weather gods are.
2014 की गेम ठहरी और क्रैक्स बहुत आला दिखते हैं, जैसे ओरिजिनल विकेट पे है।
So now it's time to very first ball of the match, and he's out. The batsman will be kicked.
बारिश आने के बाद थोड़ा थोड़ा उसकी मट्टी जो है वो बूट्स पे लगती है या वो हवा के ज़रिए सूख जाती है, तो किस तरह उसका इम्पैक्ट दिखाई देता है। बॉल की फिज़िक्स की बात करें तो यहाँ पे बॉल पे फोकस किया गया है और इसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा है 19 और DBC 14 दोनों में। अब बात करते हैं Cricket 24 में। यहाँ पे असल चीज़ जो है वो है हमारे सामने प्लेयर्स की जो फेसेस हैं, ओरिजिनल फेसेस, यहाँ पे ये एक क्रेडिट जाता है। लेकिन बहुत से लोग इसके मैकेनिक्स को लेकर, इसकी स्मूथनेस को लेकर बहुत टेंस हैं और इन मसाइल को हल हो जाना चाहिए।
Finds the fielder with that.
रिप्लेस में हम देख सकते हैं कि बल्ले का इम्पैक्ट अच्छा है, गेंद का बल्ले का जो टकराव है, साउंड अच्छी है, ग्रास अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन बॉल जहाँ पे टकराती है वहाँ पे इम्पैक्ट शो नहीं होता। और ये लैग्स हमने देखे हैं कि प्लेयर जब गेंद को पकड़ता है तो वहाँ पे आप देखो कि वो जैसे ज़मीन में धंस गया है हाथ उसका। What is this foolish. 2024 की गेम और इस तरह के रबिश, ये इतने बड़े ब्लंडर के आप अच्छे से उसको कंट्रोल नहीं कर पाए, फिजिक्स को स्मूथ नहीं कर पाए। और कैमरास को हम देखें तो बहुत सारे कैमरास लैग कर रहे हैं।